हमने लास्ट क्लास में क्या क्या कर लिया सर, एक बार ये देख लेते हैं। क्वेश्चंस भी आपको मिल गए होंगे, जो होमवर्क वाले थे वो भी मिल गए होंगे। तो हमने स्टार्ट किया था आ, profit as per cost sheet, cost sheet के हिसाब से क्या प्रॉफिट होगा, उस पूरे क्वेश्चंस को हमने देख लिया। इसके बाद अगर हम बात करें तो आगे हमने और चलते गए चलते गए तो हमने क्या देखा, इसका एक फॉर्मेट देखा। और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं उनको ये चैप्टर समझ में नहीं आएगा, अगले क्लास में न्यू चैप्टर ही स्टार्ट होना है, तो आप नई क्लास से ज्वाइन होंगे तो बहुत अच्छी बात रहेगी। आज मेनली डाउट वगैरह में चला जाएगा हमारा सारा। इसके बाद इसके कुछ क्वेश्चंस करने के बाद हमने फिर देखा profit as per finance, finance के हिसाब से क्या प्रॉफिट होता है, इसमें सोचना कॉस्ट के बारे में होता है। फिर हमने एक क्वेश्चन देखा जिसके अंदर हमें दोनों तीनों चीज़ें बनानी थी, इसको होमवर्क में डाल चुका हूँ मैं, ये भी क्वेश्चंस मैं डाल चुका हूँ होमवर्क वीडियो बना के, और ये भी वीडियो है, ये भी डल चुका है, ये भी क्वेश्चन डल चुका है, ये भी क्वेश्चन डल चुका है, ये भी क्वेश्चन डल चुका है। हाँ, पी एंड एल वाली वीडियो डाल चुका हूँ, आप चेक करिएगा एक बार। ये जितने भी रेड मार्क्स से हैं ये सारे मैंने डाल दिए हैं। इसके बाद सर ये क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, अब बताइए इस क्वेश्चन में किसी बच्चे का कोई डाउट है तो बता दीजिएगा। पी एंड एल वाली भी आदर्श वीडियो मैं डाल चुका हूँ, प्रॉफिट एंड लॉस वाली। एक क्वेश्चन किया था जिसके अंदर profit and loss, cost sheet दोनों बनाना था, फिर हमें रिकंसिलेशन करना था। ये क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, सभी बच्चों से ये क्वेश्चन हो गया तो बहुत अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कराऊंगा आपको, और मेरे हिसाब से मुझे करा ही देना चाहिए। कितने बच्चे कहते हैं सर आप ये क्वेश्चन करा दो बस, आप हमने लापरवाही कर दी, हमने करा नहीं घर पे प्रैक्टिस, तो आप ही करा दो इसको। कितने बच्चे कहते हैं ये बात, बताइए ईमानदारी के साथ बताइए सर लापरवाही की वजह से हमने नहीं किया। ओह चलो नीचे तक जाना, देखें एक बार कमेंट किस किस का क्या क्या आया। सर आप पुराने कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करोगे, सर आप पुराने कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करोगे। मंतशा आपके कौन से पुराने कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हो आप?
मुझे क्लियर नहीं हुआ किस कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हो। ये वाले क्वेश्चन बताइए, आपने ट्राई किया या मैं करके दिखाऊं? पुराने चैप्टर, पुराने चैप्टर जो हो चुके हैं, सिर्फ एक चैप्टर हुआ है कॉस्ट शीट, उसमें बता दीजिए क्या डाउट है, उसके भी क्वेश्चंस डल गए हैं। हितेश का कहना है सर हो गया था ये क्वेश्चन। और कोई बच्चा करा दो सर, न्यू कॉस्ट में क्या चेंज है बता देंगे वो। इस चैप्टर को खत्म होते ही मैं न्यू कॉस्ट का चेंज और अगली क्लास में न्यू चैप्टर भी स्टार्ट कर लेंगे। न्यू कॉस्ट में थोड़ा सा चेंज है, एक है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंस जिसको कि हम फैक्ट्री कॉस्ट के अंदर, और एडमिन एक्सपेंस का स्लॉट हटा दिया गया है थोड़ा सा। चलिए सर ट्राई किया था ये, ओके चलो मैं करा देता हूं, जिन बच्चों ने कर लिया था वो चेक कर लेना, जिन्होंने नहीं किया था वो देख लीजिएगा कैसे आ, हुआ होना है। क्या कहता है सर, मॉडर्न कंपनी लिमिटेड, इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए। मैंने यहाँ गड़बड़ कर दी सर, क्या गड़बड़ कर दिया सर, प्लस माइनस लिख दिया, जबकि यहाँ प्लस माइनस तो आएगा ही नहीं। क्या बना रहे हो सर आप, ये ये कॉस्ट शीट बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं ये हम, cost sheet. Cost sheet बनाने जा रहे हैं। चलिए सर सबसे पहले क्या शब्द लिखते हैं, खाली छह पॉइंट बताए थे, प्राइम कॉस्ट। सेकंड क्या था हमारा, क्या इसमें वर्क इन प्रोग्रेस है, बिल्कुल है, तो अब क्या आ जाएगा, क्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट या वर्क कॉस्ट। इसके बाद क्या आएगा, नेट फैक्ट्री। इसके बाद बताओ क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इसके बाद कॉस्ट ऑफ सेल। इसके बाद सेल।
चलिए क्या कहता है क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है रॉ मटेरियल जी तेरह लाख उनतालीस, सॉरी एक लाख उनतालीस हजार छह सौ, तो रॉ मटेरियल यहां आ जाएगा one thirty nine six hundred. Production overhead, एक बार नीचे भी लाइन पढ़ लेते हैं। कहता है फैक्ट्री ओवरहेड जो आपको लेना है एलोकेटेड proportionate twenty percent of the prime cost, यानी यहाँ जो भी फैक्ट्री ओवरहेड आपको दिखेगा उसे मत लीजिएगा, प्राइम कॉस्ट पहले निकाल लीजिए, उसका ट्वेंटी परसेंट आपको लेना है। एडमिन ओवरहेड जो होगा वो तीन रुपए पर यूनिट प्रोडक्शन, जितने यूनिट प्रोडक्शन करेंगे उसका तीन रुपए पर यूनिट लीजिएगा। यहाँ पे कोई भी एडमिन अगर दे रखा है तो ये आपको इसके हिसाब से नहीं चलना है। सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन चार रुपए पर यूनिट सोल्ड, यानी यहाँ पे जो सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है ये कॉस्ट शीट में मत लीजिएगा, आपको चार रुपए जितने यूनिट बेचे हैं उसके हिसाब से लीजिएगा। You are required prepare statement of cost, इसको स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट कहते हैं। Work out of profit cost accounting and the reconcile the same of the financial account, और ये जो फाइनेंशियल अकाउंट है उससे रिकंसाइल करना है। चलिए अब फटाफट से देखते हैं। देखो ये तो नहीं लेना है, डायरेक्ट वेजेस तो लेना होगा। डायरेक्ट वेजेस कितना है sir? Direct wages seven six two double zero. Sir इसके बाद प्रिलिमिनरी एक्सपेंस आता नहीं, गुडविल आता नहीं, डिविडेंड आता नहीं, इनकम टैक्स आता नहीं, इन तीनों के बारे में कुछ अलग ही बात कह रहा है ये। आ जाइए सर, सेल्स बारह सौ यूनिट है तो बोला गया सेल्स बारह बारह हजार है, तो एडमिन क्या होगा हमारा? एडमिन सर बारह हजार इंटू में कितने रुपए का एक यूनिट, चार, नहीं सॉरी सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन चार है ना, चौबीस, ठीक है। इसके बाद प्रोडक्शन ओवरहेड प्राइम कॉस्ट आएगा। एडमिन कहता है भैया जितना प्रोडक्शन कराया, और यहाँ पे आप देखो ध्यान से प्रोडक्शन ओवरहेड कहीं ना कहीं मैंने अभी देखा था कि प्रोडक्शन का यूनिट लिखा हुआ है, कहाँ है, शायद ये आगे पीछे हो गया है। ये डब्ल्यू ई आई पी में तीनों चीजें आ गई और ये बना, ठीक है, और सेल्स है ये और ये है। चलो कोई नहीं, प्रोडक्शन का भी निकालते हैं। सर फार्मूला क्या लिखवाया था? फार्मूला लिखवाया था sales unit Is equal to opening stock FG का यूनिट प्लस प्रोडक्शन का यूनिट माइनस क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट। cost sheet में यही लिखवाया था। सर सेल्स यूनिट पहले से पता है कितने? सर बारह हजार आपने बताया। सर ओपनिंग स्टॉक दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रहा मेरे को, तो छोड़ दो जीरो। सर प्रोडक्शन भी नजर नहीं आ रहा, छोड़ दो आप। सर क्लोजिंग स्टॉक जरूर नजर आ रहा है, किसका लेते हैं? एफजी का लेते हैं। यहाँ पे दो दो क्लोजिंग स्टॉक है, लेकिन एफजी का कितना है हमारा? 200 यूनिट। बड़ा कम लग रहा है मुझे 200, तो कोई बात नहीं, ले लेते हैं। तो अगर हम इसको इधर लेके आ जाएंगे तो कितने बन जाएंगे? 12,200। तो प्रोडक्शन यूनिट आ गया हमारा 12,200। तो हमारा फैक्ट्री कॉस्ट जो होगा, सॉरी एडमिन का एक्सपेंस, यहाँ वर्क इन प्रोग्रेस होगा, यहाँ एडमिन का एक्सपेंस क्या होगा सर? 12,200 मल्टीप्लाई बाय 3, तो 36,600। ठीक है, सेलिंग हो गया, ये हो गया, एक बार साफ सुथरा कर दें इसको। आपका एडमिन का लिख लिया, सेलिंग का लिख लिया, प्रिलिमिनरी आता नहीं। अब प्रोडक्शन ओवरहेड कहता है कि भैया क्या होगा यहाँ पे, प्राइम कॉस्ट का होगा। तो प्राइम कॉस्ट के लिए और तो कुछ है नहीं हमारे पास, तो हमारा यही प्राइम कॉस्ट आ जाएगा सर। क्या आ गया sir prime cost? Sir admin expense 48,000 आएगा। अच्छा मैंने 68 लिख दिया, बारह चौक अड़तालीस, sir one thirty nine six hundred plus में दो पंद्रह आठ सौ। इसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड, इसका कितने परसेंट कह रहा है? 20%। कितने हो गए? तिरतालीस, एक सौ साठ, पच्चीस, एट नाइन। अब सर यहां पे लेस कर दो क्या सर? डब्ल्यू आई पी, क्योंकि क्लोजिंग है और डब्ल्यू आई पी में हमें इकट्ठा ही अमाउंट लेना है, सैंतालीस हजार नाइन नाइन फाइव। यहां आ जाएगा नेट फैक्ट्री कॉस्ट 21। सर एडमिन को ऐड कर देते हैं, कितने? 24, ठीक है। अब सर यहाँ पे आएगा हमारा माइनस कर देंगे क्लोजिंग स्टॉक, और याद रखिए क्लोजिंग स्टॉक जो निकलता है वो प्रोडक्शन के हिसाब से निकलता है, ये वाला क्लोजिंग स्टॉक नहीं चलेगा, ये वैलिड नहीं है। तो प्रोडक्शन हमारा देखा जाए तो कितना हुआ सर, चौबीस सात पाँच छः पाँच, यूनिट कितने थे सर बारह हजार दो सौ, तो चौबीस सात पाँच छः पाँच डिवाइडेड बाय बारह हजार दो सौ, two forty seven five sixty five divided by twelve thousand two hundred rupees, तो हमारा रेट निकल के आया ट्वेंटी पॉइंट टू नाइन। अब इसको दो सौ से मल्टीप्लाई करना है, दो सौ इंटू में ट्वेंटी पॉइंट टू नाइन, तो मैं इसको सीधा दो सौ से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो लगभग लगभग आ गया ये चार हजार फिफ्टी एट। तो अगर मैं two four seven five six five plus में फोर जीरो फाइव एट, ये आ गया टू फाइव वन सिक्स, माइनस किया है मैंने, प्लस कर दिया थर्टी फाइव जीरो सेवन। अब ये आ जाएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स टू नाइन, और सर सेल्स अमाउंट वही लेना फोर एट्टी। ये क्या कह रहा है सर, यहां प्रॉफिट आ गया माइनस में one eight eight four nine three, one eight eight four nine three, और सर इसका प्रॉफिट कितना है वन एट नाइन नाइन फोर। अब आप ऑब्जर्व करेंगे कि यहाँ पे सर चार चीजें चेंजेस हुई हैं जो कि रिकंसिलेशन में जाएंगी, एक फैक्ट्री ओवरहेड, एक एडमिन ओवरहेड, एक सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, एक क्लोजिंग स्टॉक, दैट्स इट। इसी के वजह से चेंजेस आया। और साथ के साथ यहाँ पे कुछ ऐसे खर्चे हैं जिसको हमने नहीं लिया, जैसे कि preliminary expense, goodwill, dividend, income tax नहीं लिया, जो कि हम यहाँ पे कॉस्ट शीट जब बनाएंगे तो करके दिखाएंगे। साथ के साथ इंटरेस्ट भी हमने नहीं लिया सिक्योरिटी पे। कहता है आपको cost to work profit as per cost account and reconcile the same with the show in the financial account. जो फाइनेंशियल अकाउंट है उससे रिकंसाइल करना है। तो मैं profit as per cost account ले लेता हूं बेस, और फाइनेंस के बारे में सोच के पूरा का पूरा मैं कर दूंगा। तो मैं क्या करूं, इसको रफली कर दूं, बताइए कैसे करूं, थोड़ा सा साइज रिड्यूस और इधर काम बन जाएगा।
चलिए यहां पे लेते हैं प्लस और यहां माइनस, पर्टिकुलर सीआरएस। क्या लिखें सर यहां पे? सर यहां लिखो profit as per, profit as per cost account. कितने प्रॉफिट है? One double eight nine four nine three. अब पहला डिफरेंस क्या आया सर? अब चेक मारते जाएंगे, रॉ मटेरियल यहां भी और यहां भी है तो कुछ नहीं करना, वेजेस यहां भी सेम और यहां भी सेम, कुछ नहीं करना। प्रोडक्शन यानी फैक्ट्री ओवरहेड यहां पे सर बयालीस छह सौ है और यहां पे सर तिरतालीस एक सौ साठ है। हमें सोचना फाइनेंस के बारे में, फाइनेंस में हमने कम दिखाया हुआ है, है ना, फाइनेंस में हमने ये कम दिखाया है, तो क्या होगा सर? फाइनेंस के बारे में सोचना है तो अगर हमने यहां खर्चा कम दिखाया तो प्रॉफिट बढ़ेगा। 43160 माइनस में बयालीस हजार छह सौ कितना बढ़ेगा सर? पांच सौ साठ रुपए। आगे आ जाते हैं सर एडमिन 39100 और यहां पे एडमिन कितना है? 36, तो अगेन यहां पे ज्यादा है हमारा, यहां खर्चा ज्यादा है एडमिन का, तो क्या करें एडमिन एक्सपेंस का खर्चा ज्यादा है, कितने है? 39100 और यहाँ पे 36600, तो यानी सर 2500 रुपए खर्चा ज्यादा है, तो जिससे प्रॉफिट कम होगा, तो माइनस में आ गया 2500। सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन में आते हैं, यहाँ बयालीस सात सौ और यहाँ पे 48। सर यहाँ खर्चा कम है सेलिंग का, क्या करेंगे बताइए? कौन बच्चा बताएगा? सेलिंग का खर्चा कम लिखा हुआ है, ऐड होगा लेस होगा? सेलिंग का खर्चा ऐड करेंगे, बिल्कुल सही जवाब, ऐड करेंगे सर। सेलिंग का खर्चा कितना था सर, कितना था बता दो? बयालीस हजार सात सौ और यहाँ कितना अड़तालीस हजार रुपए था, तो तिरपन सौ रुपए यहाँ ऐड हो जाएंगे सर। इसके बाद प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, सर ये खर्चा तो यही है, तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस सर ये खर्चा तो यही है, यहाँ पे तो है ही नहीं साहब, तो इसका मतलब सर ये खर्चा पी एंड एल में ही दे रखा है और पी एंड एल के बारे में सोच रहे हैं तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस कर दो ना, प्रॉफिट कम हो रहा है तो कितने बाईस सौ। सर गुडविल, सर गुडविल भी सिर्फ यही है तो माइनस करो ना सर इसको, इससे भी पच्चीस सौ एक रुपए। डिविडेंड सर ये भी सिर्फ यही खर्चा दे रखा है, इसको भी माइनस कर दो सर तीन हजार। यहाँ पे नेट कह रखा है, वैसे इसको ग्रॉस अप करके दिखा देते हैं कई बार, लेकिन हम नेट करके जो दिखा रखा है वही है, वो बात कॉर्पोरेट की बात थी वो तो। इनकम टैक्स सर ये भी खर्चा दिखा दिया, ओहो ये भी क्या करो माइनस। सर क्रेडिट साइड में इंटरेस्ट दे रखा है छह हजार, अच्छा प्लस, इसमें तो इंटरेस्ट आता नहीं, प्लस दे रखा है आपको, उससे प्रॉफिट बढ़ गया छह हजार, दैट्स इट। अब टोटल करके आंसर निकाल दो और निकाल दो क्या प्रॉफिट एज पर।
Finance one eight eight four nine three, एक minute, one double eight four nine three, पाँच सौ साठ माइनस पच्चीस सौ माइनस बाईस सौ पच्चीस सौ एक, एक आध रुपए का फर्क आ सकता है क्योंकि मैंने राउंड फिगर लिया है वहां पे। सर वन एट सिक्स जीरो फाइव, अरे बहुत ज्यादा अंतर आ गया, one eight six zero five two. Sir मेरा, मेरा मुझे यहाँ पे भी कुछ अमाउंट डिजिट भी हिला हुआ लग रहा है, और एक बार मैं अपना पी एंड एल चेक कर लूँ भाई। पाँच इकतालीस नहीं जी ये बिल्कुल ठीक है। बताओ हमने कहाँ गड़बड़ी कर दी है? टोटलिंग ये सही करा, आप बताते गए थे मैं करते गया था, था नहीं, चेक करो। क्लोजिंग स्टॉक, हाँ अरे क्लोजिंग स्टॉक तो भूल ही गए, क्लोजिंग स्टॉक को तो हमने देखा ही नहीं। इनकम था यहाँ पे, इनकम कितना है हमारा आठ हजार और यहाँ चार हजार पचास, तो यहाँ इनकम ज्यादा दिखा रखा है, यहाँ इनकम ज्यादा दिखा रखा है, यहाँ ज्यादा है क्लोजिंग स्टॉक कितने आठ हजार माइनस चार हजार फिफ्टी एट, उनतालीस सौ बयालीस। अरे इनकम ज्यादा है तो प्रॉफिट में आएगा ना। बिल्कुल एकदम टकाटक वर्ड टू वर्ड मैच हो गया। चलिए जी हो गया, क्लोजिंग स्टॉक भूल गए थे बस। ओके सर बताइए कोई डाउट किसी को, बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट?
किसी स्टूडेंट को कोई डाउट? No sir.